आम आदमी को भी इससे जो आप बात कर रहे हैं बहुत उनके लिए रेलेवेंट होगा, क्योंकि लोग कह देते हैं स्पीच में कुछ भी, हाँ, हाँ। विपक्ष के नेता कह देते हैं कि सरकारी संपत्ति बेच दी है, तो ये जो उदाहरण आपने दिया है ये बहुत इस, इसका बहुत ही एक महत्व है। प्रधानमंत्री जी, एक मुझे सवाल पूछना है भारत के युवा पीढ़ी के लिए आपसे, क्योंकि अभी 50 परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन 25 से नीचे है, 60 प्रतिशत से ज़्यादा या पैंसठ पैंतीस से नीचे, उनको कोई अनुभव नहीं है। प्रधानमंत्री जी, ये डेवलपमेंट क्या हुआ है, एक हो सकता है टेकन फॉर ग्रांटेड अप्रोच, जो मोबाइल जनरेशन है, जिन जिन्होंने मोबाइल फ़ोन देखा है जब से वो उनका जन्म हुआ है, वो टेकन फॉर ग्रांटेड कर सकते हैं। आप जो भविष्य की फ्यूचरिस्टिक इन्वेस्टमेंट थिंकिंग उसके बारे में बोल रहे हैं, वो बुलेट ट्रेन हो, गगनयान हो, ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात हो रही है अगले आठ साल में, ये ये जो आपकी एंटी ग्रेविटी प्रोजेक्ट, ये सारी जो प्रोजेक्ट्स हैं, ये जिन्होंने अनुभव नहीं किया है कि भारत आज से 20 साल पहले कहाँ था, वो सुनते हैं कि नेता आके कहते हैं उनको, देखिए कोई सरकार आ जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, भारत तो बढ़ता रहेगा, लगातार बढ़ता रहेगा, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री रहे नहीं रहे, बीजेपी रहे नहीं रहे, कोई भी सरकार आ जाए, मिलीजुली सरकार, खिचड़ी सरकार, भारत की प्रगति होती रहेगी। तो मैं चाहता हूं इस पर आप जरा अपने फ्यूचर विजन को लेकर, ताकि कोई भी पीढ़ी टेकन फॉर ग्रांटेड ना करे भारत के डेवलपमेंट को, इसको आप कैसे इसको एक्सप्रेस करना चाहेंगे कि जो फीलिंग है कि कोई भी सरकार आ जाए कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला।
पहले मैं
जी।
एक जनरल वे में बताता हूँ। देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ तब दुनिया की इकोनॉमी में हम नंबर छः पर थे, भारत का स्थान छः पर था। हमारे इन महानुभावों ने सरकार ऐसी चलाई, सब बड़े बड़े महान विद्वान लोगों ने, कि हम ग्यारह नंबर पर पहुंच गए। दस साल में हमारे एक के बाद एक सुविचारित कदम, आज हम ग्यारह नंबर से पाँच नंबर पर आ गए। अब कुछ लोग कहते हैं अरे भाई ये तो नेचुरल होने वाला है, अब छः से ग्यारह हुआ वो क्या था भाई, अगर नेचुरल होना था तो छः से पाँच होना था, तो चार होना चाहिए था।
होने वाला है।
ग्यारह हुआ मतलब तुमने कुछ उल्टा किया। अब हम देखिए 2014 में कांग्रेस ने एक अनाउंसमेंट किया था, उन्होंने कहा था 2043 हम भारत को दुनिया की तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बनाएंगे। ये उन्होंने 2043 कहा था। हमारी सरकार तीसरी पारी में तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य रख करके चल रही है। मतलब कांग्रेस के हिसाब से पंद्रह साल पहले मेरा, एक तो मैंने प्रीपोन कर दिया और कार्यक्रम, मतलब उसके लिए मुझे मेहनत लगती है। अगर कांग्रेस की स्पीड से चलते तो मुझे लगता है कि ये तीसरे नंबर की इकोनॉमी आते आते हो सकता है अर्नब का पोता शायद उसको पता समाचार मिलते कि हाँ तीसरे नंबर पहुंचे, ये हाल हो जाता। दो दो तीन तीन पीढ़ी बीत जाती जी। और हम इतना तो देश का नौजवान उसको पुराना पता नहीं है, लेकिन देश के नौजवान को दुनिया का पता है।
ठीक,
देश के नौजवान को अगर चीज़ें मिले तो मानता नहीं है, लेकिन वो एनालिसिस करता है। ये अच्छी निशानी है। और मैं मानता हूं कि देश के अब जो इस बार फर्स्ट टाइम वोटर है,
हाँ,
वो 2014 के पहले तो आठ साल का, दस साल का, बारह साल का था। उसको उस समय के अखबारों में क्या चलता था, भ्रष्टाचार की खबरें क्या होती थी, कानून व्यवस्था के बम ब्लास्ट हो रहे, हर जगह पे बोर्ड लगे रहे, लावारिस चीज़ों को हाथ मत लगाओ। एयरपोर्ट पर बोला जाता लावारिस चीज़ को हाथ में लगाओ, लावारिस।
ट्रांजिस्टर बॉम्ब।
आज उसको कुछ ऐसा सुनने को मिलता नहीं। तो ये चीज़ें वो समझता है। और हमने भारत की ग्रोथ को एक प्रकार से दो दो पीढ़ी एडवांस कर दिया है। मैंने दो दो पीढ़ी मैंने एडवांस कर दिया है। और मैं मान, जैसा आपने उल्लेख किया, गगनयान की बात हो, बुलेट ट्रेन की बात हो, स्पेस स्टेशन की बात हो, या एयरपोर्ट। अब देखिए भाई, हमें आज भारत के पास करीब सभी मिलाकर के प्राइवेट प्लेन वगैरह सब गिने तो शायद छः सौ सात सौ हवाई जहाज है। अभी ग्यारह सौ हवाई जहाज का ऑर्डर बुक किया हुआ है भारत ने।
आम आदमी को भी इससे जो आप बात कह रहे हैं बहुत उनके लिए रेलेवेंट होगा, क्योंकि लोग कह देते हैं स्पीच में कुछ भी, हाँ।
हाँ,
विपक्ष के नेता कह देते हैं कि सरकारी संपत्ति बेच दी है, तो ये जो उदाहरण आपने दिया है ये बहुत इस, इसका बहुत ही एक महत्व है। प्रधानमंत्री जी, एक मुझे सवाल पूछना है भारत के युवा पीढ़ी के लिए आपसे, क्योंकि अभी 50 परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन 25 से नीचे है, 60 प्रतिशत से ज़्यादा या पैंसठ पैंतीस से नीचे, उनको कोई अनुभव नहीं है। प्रधानमंत्री जी, ये डेवलपमेंट क्या हुआ है, एक हो सकता है टेकन फॉर ग्रांटेड अप्रोच, जो मोबाइल जनरेशन है, जिन जिन्होंने मोबाइल फ़ोन देखा है जब से वो उनका जन्म हुआ है, वो टेकन फॉर ग्रांटेड कर सकता है। आप जो भविष्य की फ्यूचरिस्टिक इन्वेस्टमेंट थिंकिंग उसके बारे में बोल रहे हैं, वो बुलेट ट्रेन हो, गगनयान हो, ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात हो रही है अगले आठ साल में, ये ये जो आपकी एंटी ग्रेविटी प्रोजेक्ट, ये सारी जो प्रोजेक्ट्स हैं, ये जिन्होंने अनुभव नहीं किया है कि भारत आज से 20 साल पहले कहाँ था, वो सुनते हैं कि नेता आके कहते हैं उनको, देखिए कोई सरकार आ जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, भारत तो बढ़ता रहेगा, लगातार बढ़ता रहेगा, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री रहे नहीं रहे, बीजेपी रहे नहीं रहे, कोई भी सरकार आ जाए, मिलीजुली सरकार, खिचड़ी सरकार, भारत की प्रगति होती रहेगी। तो मैं चाहता हूं इस पर आप जरा अपने फ्यूचर विजन को लेकर, ताकि कोई भी पीढ़ी टेकन फॉर ग्रांटेड ना करे भारत के डेवलपमेंट को, इसको आप कैसे इसको एक्सप्रेस करना चाहेंगे कि जो फीलिंग है कि कोई भी सरकार आ जाए कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला।
पहले मैं
जी।
एक जनरल वे में बताता हूँ। देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ तब दुनिया की इकोनॉमी में हम नंबर छः पर थे, भारत का स्थान छः पर था। हमारे इन महानुभावों ने सरकार ऐसी चलाई, सब बड़े बड़े महान विद्वान लोगों ने, कि हम ग्यारह नंबर पर पहुंच गए। दस साल में हमारे एक के बाद एक सुविचारित कदम, आज हम ग्यारह नंबर से पाँच नंबर पर आ गए। अब कुछ लोग कहते हैं अरे भाई ये तो नेचुरल होने वाला है, अब छः से ग्यारह हुआ वो क्या था भाई?
होने वाला है।
अगर नेचुरल होना था तो छः से पाँच होना चाहिए था, चार होना चाहिए था। ग्यारह हुआ मतलब तुमने कुछ उल्टा किया। अब हम देखिए 2014 में कांग्रेस ने एक अनाउंसमेंट किया था, उन्होंने कहा था 2043 हम भारत को दुनिया की तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बनाएंगे। ये उन्होंने 2043 कहा था। हमारी सरकार तीसरी पारी में तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य रख करके चल रही है। मतलब कांग्रेस के हिसाब से पंद्रह साल पहले मेरा, एक तो मैंने प्रीपोन कर दिया और का, मतलब उसके लिए मुझे मेहनत लगती है। अगर कांग्रेस की स्पीड से चलते हैं तो मुझे लगता है कि ये तीसरे नंबर की इकोनॉमी आते आते हो सकता है अर्नब का पोता शायद उसको पता समाचार मिलते कि हाँ तीसरे नंबर पर पहुंचे, ये हाल हो जाता। दो दो तीन तीन पीढ़ी बीत जाती जी। और हम इतना तो देश का नौजवान उसको पुराना पता नहीं है, लेकिन देश के नौजवान को दुनिया का पता है।
जी।
देश के नौजवान को अगर चीज़ें मिले तो मानता नहीं है, लेकिन वो एनालिसिस करता है। ये अच्छी निशानी है। और मैं मानता हूं कि देश के अब जो इस बार फर्स्ट टाइम वोटर है,
हाँ,
वो 2014 के पहले तो आठ साल का, दस साल का, बारह साल का था। उसको उस समय के अखबारों में क्या चलता था, भ्रष्टाचार की खबरें क्या होती थी, कानून व्यवस्था के बम ब्लास्ट हो रहे, हर जगह पे बोर्ड लगे रहे, लावारिस चीज़ों को हाथ मत लगाओ। एयरपोर्ट पर बोला जाता लावारिस चीज़ को हाथ में लगाओ, लावारिस।
ट्रांजिस्टर बॉम्ब।
आज उसको कुछ ऐसा सुनने को मिलता नहीं। तो ये चीज़ें वो समझता है। और हमने भारत की ग्रोथ को एक प्रकार से दो दो पीढ़ी एडवांस कर दिया है मैंने, दो दो पीढ़ी मैंने एडवांस कर दिया है। और मैं मान, जैसा आपने उल्लेख किया, गगनयान की बात हो, बुलेट ट्रेन की बात हो, स्पेस स्टेशन की बात हो, या एयरपोर्ट। अब देखिए भाई, हमें आज भारत के पास करीब सभी मिला करके प्राइवेट प्लेन वगैरह सब गिने तो शायद छः सौ सात सौ हवाई जहाज है। अभी ग्यारह सौ हवाई जहाज का ऑर्डर बुक किया हुआ है भारत ने।